Hello guys, next episode के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इसे अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। गोयान दिखाया जाता है जो सोयो के साथ फाइट कर रहा होता है। इन दोनों की फाइट तो हो रही होती है, पर सोयो फाइट फाइट में उसको मार भी देता है। तो गोयान उसे पूछने लगता है कि आज तुम्हें क्या हो गया है, पर सोयो कहता है कि हुआ तो कुछ भी नहीं है, पर मैं तुमसे एक फेवर चाहता हूँ। अब गोयान तो सुनने लगता है कि पहले कभी भी इसने मुझे फेवर का नहीं बोला, अब ऐसा क्या हो गया जो मुझे फेवर का बोल रहा है। पर पता लगता है कि वो तो यानमो के लिए फेवर चाहिए, क्योंकि वो यानमो को लेकर जाना चाहता है, पर यानमो उसके साथ जाना नहीं चाहती, इसलिए वो गोयान को डेट के लिए मनाता है कि तुम साथ में चलो और हम सोंगरैन को भी ले लेंगे। वो मना तो करना चाहता है कि सोंगरैन के साथ मैं बिल्कुल भी डेट पर नहीं जाना चाहता, पर सोयो के फेस को देखते हुए कह देता है कि हाँ हाँ ठीक है मैं चलूंगा। अब ये बात सुनने के बाद गोयान के जाने के बाद वो सोंगरैन को कॉल करके बताता है कि गोयान तुम्हें डेट के लिए इन्वाइट कर रहा है, जहाँ पर मैं और यानमो भी होंगे पहले की तरह। वो तो उसे काफी ज्यादा चिल्ला देती है कि अगर गोयान मुझे इन्वाइट कर रहा है तो उसे कॉल करनी चाहिए। ये कहकर कॉल कट कर देती है। उसके पास लूफियन बैठा हुआ तब जो पूछे लगते है कि क्या हुआ, तो वो उसे सारी बात बताते हैं कि गोयान मुझे डेट पर लेकर जाना चाहता है, पर उसने मुझे कॉल नहीं की, इसलिए मैं डेट पर नहीं जाऊंगी। वहाँ पर यानमो भी आ रही है। वो कहने लगता है कि यानमो भी जा रही है, तो वो कहती है कि हाँ, उसे तो यानमो की फिक्र होने लगती, इसलिए वो यानमो के लिए वहाँ से जाने लगता है। पर सोंगरैन उसे नहीं जाने देते, कहते हैं कि अभी तो मैं यहाँ पर आई और तुम यहाँ से बाय करके जा रहे हो, ऐसे तो मैं नहीं जाने दूंगी, तुम तो बल्कि मेरे साथ बैठोगे। और उसको इस तरह यानमो के लिए फिक्र करते देखकर वो गयान को हाँ बोल देती है कि मैं तुम्हारे साथ डेट पर जाने के लिए तैयार हूँ। और फिर हमें गोयान के घर के बाहर दिखाया जाता है, जहाँ पर इन्होंने बारबेक्यू का स्टॉल लगाया होता है, दोनों बना भी रहे होते हैं। ये देखकर सोयू और यानमो तो वहाँ से चले जाते हैं। यानमो तो वहाँ से एक काम के लिए अंदर चल जाती, क्योंकि उसे बिल्कुल भी गोयान और सोंगरैन का प्यार बर्दाश्त नहीं हो रहा होता कि किस तरह सोंगरैन उससे बातें कर रही है। अब उन लोगों के वहाँ से जाने के बाद सोंगरैन भी यानमो से कहने लगते हैं कि तुम ये पर्ची पकड़ो और इस पेपर से पढ़कर तुमने मुझे सबके सामने ये बातें बोलनी है। वो तो कहने लगता है कि मैं तो तुम्हें ये बातें नहीं बोलूंगा। असल में वो सारी बातें उसके लव कन्फेस की होती हैं कि तुम कितनी अच्छे, तुम्हारे आने के बाद मुझे प्यार के बारे में पता चला। वो बिल्कुल भी ये बातें सोंगरैन को नहीं बोलना चाहता था। अब जब ये लोग साथ में बैठकर ड्रिंक और खाने लगते हैं, तभी सोंगरैन गोयान के पास जाकर उसे कहने लगते हैं कि तुमने बोला था ना कि तुम टेबल पर मुझे कुछ कहना चाहते हो। वो कहने लगता है कि नहीं मैंने तो नहीं कुछ बोला, तो वो भी उसके पाँव के ऊपर पाँव दे देते हो। कहने लगते कि याद करो तुमने मुझे बोला था, तो उसे भी पेपर वाली बात याद आ जाती है। वो पेपर निकाल कर पढ़ने लगता है कि इसने क्या बातें लिखी हुई थी। उन्हीं बातों को पढ़ने के बाद उसका हाथ जोर से पकड़कर उसको सारी बातें बोल देता है। अब सोंगरैन को समझ नहीं आ रहा होता कि वो कैसे रिएक्ट करे, कि वो बाकी लोगों को स्माइल करके दिखाए या इस पर गुस्सा करे, पर वो ऐसा कुछ भी नहीं करती, बल्कि साइड में होकर बैठ जाती है। जब वो पूरी बातें कर लेता कहने लगते हैं कि ये अपना लव कन्फेस ऐसे ही करता है। और ये देखकर यानमो को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए वो वॉशरूम के लिए वहाँ से चली जाती है। उसके पीछे पीछे सोयो भी वहाँ से चला जाता है। सोयो को पता लग जाता है कि ये भी गोयान को लाइक करती है, इसलिए वो पूछने लगता है कि अगर तुम यहाँ पर ठीक नहीं हो तो हम यहाँ से कहीं और चले जाते हैं। वो कहती है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। और इधर बाई गोयान के साथ सोंगरैन दिखाई जाती है, जो गोयान को बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही होती, क्योंकि उसमें कुछ भी ऐसा नहीं था जो उसमें इंटरेस्टिंग लगे, इसलिए वो उसे छोड़ने का सोच रहे तो यहीं पर गिव अप करके वहाँ से चली जाती है। और इधर यानमो भी वॉशरूम से बाहर निकल आते हैं, पर ऐसा लग रहा था कि वो वॉशरूम में जैसे रोकर आई हो और सोयो से भी कोई बात नहीं करती, वहाँ से चली जाती है। जबकि हमें इधर सोंगरैन दिखाई जाती है, जिसने लूफियन को बुलाया हुआ था। लूफियन से पूछने लगता है कि तुमने मुझे ये बोलकर बुलाया था कि तुम बिल्कुल भी खुश नहीं हो, तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ? तो वो उसे बताने लगती है कि मैंने अपनी पहली लाइफ को छोड़ दिया और न्यू लाइफ के लिए मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन कहो। लूफिन को तो उसकी जरा भी बातें समझ में नहीं आती। वो उसे पूछने लगता है कि क्या मतलब, तो वो उसे कहते हैं कि मैं जिसे लाइक करती थी अब मैं उसे बिल्कुल भी लाइक नहीं करती, बल्कि किसी और को लाइक करती हूँ। ये बात कहते हुए वो लूफिन की तरफ इशारा करी थी, इसलिए लूफिन भी उसके आगे की बात नहीं सुनता, बल्कि कहता है कि मैं तुम्हारी जगह पर ड्रिंक करता, तुमने बिल्कुल भी ड्रिंक नहीं करनी, क्योंकि मुझे लगता है कि जो लोग अपसेट होते हैं वो जल्दी ज्यादा ड्रंक हो जाते हैं, तो मैं ये नहीं चाहता कि तुम जल्दी ड्रंक हो जाओ। पर वो तो कहती है कि मैं ज्यादा ड्रिंक्स कर सकती हूँ, पर लूफिन तो उसको दिखाने के लिए ड्रिंक्स पर ड्रिंक्स किया जा रहा होता है और इसी के बाद वो सोंगरैन के कंधे पर गिर जाता है। अब सोंगरैन कहने लगती कि तुमसे बर्दाश्त नहीं हुआ ना, तो कहता है कि मैं और ड्रिंक कर लूंगा, पर उससे ड्रिंक नहीं की जाती, बल्कि उसके कंधे पर ही सोया होता है। अब सोंगरैन उसको घर तक उठाकर लेकर आती है जो काफी भारी होता है। वो तो उसका हाथ पकड़ लेता और जाने नहीं दे रहा होता। कहने लगता है कि तुम सैड नहीं हुआ करो, तुम मेरी दोस्त हो। दोस्त का नाम सुनकर सोंगरैन की तो फिर से स्माइल चली जाती है। कहने लगती है कि क्या मतलब मैं दोस्तों से मारने लगती है, तो वो उससे कहने लगता है कि मेरा मतलब तुम मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो। वो तो ये बात सुनकर खुश हो जाते है। कहने लगती है कि ये तुमने बोली ना अच्छी बात, और फिर उसको रोल रोल करके किसी तरह ब्लैंकेट दे देती है। और अभी भी जब वो फ्रेंड का बोल रहा होता है तो उसको मार मार कर कहने लगती है कि क्या हूँ मैं, तो वो जब इंपॉर्टेंट फ्रेंड का बोलता है तो सोंगरैन फिर से खुश हो जाती है। अब नेक्स्ट मॉर्निंग में दिखाया जाता है कि दोनों साथ में सोए होते हैं। जैसे ही लोफिन को होश आती है तो वो बिल्कुल ही सोंगरैन को देखकर शौक हो जाता है, जबकि सोंगरैन को तो अच्छा लग रहा होता है कि लोफिन उसके साथ सोया हुआ था। और वो कहने लगता है कि हमारे दरमियान क्या हुआ और तुम मेरे घर पर क्या करी, तो वो कहने लगती है कि अच्छे से आंखें खोल कर देखो कि तुम किसके घर पर हो। तो वो जैसे देखता है तो पता लगता है कि ये तो सोंगरैन का घर है। तो वो तो अपनी इज्जत के बारे में सोचने लगता है और कहने लगता है कि मैंने कुछ किया तो नहीं। तो वो बताते हैं कि बस तुमने मेरा हाथ पकड़ा और अपना लव कन्फेस किया था, तो इसका मतलब तुमने कुछ तो किया ना, ये ना कुछ में तो काउंट नहीं होता। तो वो जल्दी से वहाँ से अपना कोट पकड़ कर भाग जाता है सॉरी करके। वो तो असल में जाकर वॉशरूम में छुप गया था, वॉशरूम से बाहर ही नहीं निकल रहा होता। सोचा होता है कि सोंगरैन और गोयान के दरमियान में वो आ गया है, जो उनका रिश्ता भी शुरू भी नहीं हुआ। सोंगरैन तो उसे क्लियर करना चाहती थी कि अब गोयान उसकी लाइफ में नहीं है, इसलिए वो गोयान से फेवर मांगती है। गोयान भी उसके घर पर आ जाता है। वो उसको सारी एक्टिंग समझाने लगती है कि अब तुमने मेरे साथ क्या एक्ट करना है, बस तुमने मेरे फ्रेंड को ये बताना है कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड नहीं हो, हम दोनों का ब्रेकअप हो चुका है। वो कहता है कि मैं तो तुम्हारा बॉयफ्रेंड था ही नहीं, तो हमारा ब्रेकअप कैसे हुआ। तो कहते हैं कि मैं तुम्हारी वहाँ पर गर्लफ्रेंड बनी थी ना, तो अब तुम्हें मेरे लिए फेवर करनी होगी, इसलिए गोयान उसके साथ उसकी हेल्प करने के लिए मान जाता है। अब यहाँ पर सोंगरैन की भी एक्टिंग स्टार्ट हो गई थी। वो ऊंचा ऊंचा काफी बोलने लगते हैं कि गोयान उसके क्लोज आ रहा है और उससे बदतमीजी भी कर रहा है, इसलिए जल्दी से लूफिन वॉशरूम से आ जाता है और गोयान को बताने लगता है कि जैसा तुम समझो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो वो कहती है कि हाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बस हमने रात में एक साथ सोए हैं। गोयान भी उसे बता देता है कि सोंगरैन मैंने तुमसे अब ब्रेकअप कर लिया है। अब सोंगरैन उसको आगे की लाइनें भी बोलने को बोलते हैं कि अभी नहीं जाओ बल्कि आगे भी कुछ बोलो। तो वह कहता है कि पर्सनल रीजंस की वजह से मैंने तुमसे ब्रेकअप किया है और अब कभी भी मेरे पास नहीं आना। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है, जबकि लोफिन कहता है कि मैं जाकर उससे तुम्हारे लिए बात करता हूँ। ये कहकर बाहर गोयान से बात करने के लिए आ जाता है, जबकि गोयान भी उसे मना करने लगता है कि अब हमारे दरमियान कुछ भी नहीं रहा, वो सब पास था, तुम उसे अप्रोच कर सकते हो, मुझे कोई भी मसला नहीं होगा। पर वो तो उसे मनाने की ट्राई करता है, पर गोयान तो वहाँ से चला जाता है। और हमें और दिखाया जाता है जो सोये के पास आया था इतने ज्यादा चिकन पीस का ऑर्डर लेकर, जबकि सोये ने ऑर्डर भी नहीं करवाया था, पर वो तो उसे फेवर लेने के लिए आया था, वो भी सुई के लिए कि आप उसकी कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर दो। अब ये बात सुनकर सोये खड़ा हो जाता, कहने लगता है कि मैं उसकी कंपनी में इन्वेस्ट करना तो नहीं चाहता, पर तुम यानमो के भाई हो इसलिए मैं इस बारे में सोचूंगा। पर वो तो आगे से कहने लगता है कि मैं अपनी सिस्टर की तरफ से नहीं आया और ना ही उनका इस चीज से कोई ताल्लुक है, और वैसे भी आप मेरी सिस्टर का पीछा करना छोड़ दो, वो बिल्कुल भी आप में इंटरेस्टेड नहीं है और जैसा आपके बारे में बोला जाता है आप उतने भी बुरे नहीं हो। ये बात कह के ऑल तो वहाँ से चला जाता है, जबकि सोये तो उसे बुलाता रह जाता है। और इधर हमें लोफियन दिखाया जाता है जो यानमो के साथ होता है। यानमो को सोंगरन के बारे में बता रहा होता है कि गोयान उसका ब्रेकअप हो गया है और वो किसी और में इंटरेस्टेड है। तो वो सोचने लगती है कि वो लड़का कौन होगा, जिस पर लोफियन बोल देता है कि शायद मैं हूँ। वो तो ये बात गलती से बोलता है, पर यानमो तो उसके पीछे पड़ जाती है कि क्या मतलब। तो वो बताने लगता है कि हमारे दरमियान ऐसा कुछ भी नहीं है जैसे तुम समझ रही हो और ना ही ऐसा कुछ होगा। अब यानमो भी गोयन से सोंगरैन के लिए बात करने के लिए पहुंच जाती है, लोफियन की तरफ से सॉरी करती है, जबकि गोयन कहने लगता है कि तुम्हारा मेरी पर्सनल लाइफ से क्या ताल्लुक है, तुम जब से आई हो मेरी पर्सनल लाइफ में बहुत आ रही हो। वो कहती है कि हाँ मुझे पता है कि मैं जब से आई हूँ तब से मसले क्रिएट कर रही हूँ, पर मेरी तरफ से सॉरी। मैं असल में आप लोगों के प्लॉट को एक तरफ लाना चाहती हूँ जैसा था, मैं तो बल्कि चाहती हूँ कि मेरी वजह से कुछ भी ना बिगड़े। और फिर गोयन सोये के बारे में बात करने लगता है कि तुम अगर मेरी पर्सनल लाइफ से निकल कर सोये के दिल के बारे में भी सोचो तो तुम्हें समझ आए कि वो तुम्हें कितना लाइक करता है। पर यानमो तो उसकी बात सुनकर सॉरी करके वहाँ से चली जाती है। जैसे यानमो काम के लिए बैठता है तो तेज बारिश स्टार्ट हो जाती है, देखकर वो जल्दी से यानमो को ढूंढने के लिए निकल जाता है और उसका तो बाइक खड़े होकर सोये भी वेट कर रहा था, पर वो तो उसे भी नहीं देखता बल्कि यानमो के लिए अम्ब्रेला लेकर पहुंच जाता है जो बारिश में भीग रही होती है। यानमो भी उसे देखकर देखती रह जाती है और उसकी अम्ब्रेला में तो आ जाती पीछे से। ये सब आकर सोये भी देख लेता और उसके घर आकर गयन का वेट कर रहा होता। गयन के आते ही उसे पूछने लगता है कि तुमने बोला था कि तुम मेरी लव लाइफ में नहीं आओगे, पर तुम यानमो के साथ क्यों थे? तो वह कहने लगता है कि तुम कुछ गलत नहीं समझो, वो तो बारिश हो रही थी इसलिए मैं उसके पास गया। पर वो उसे पूछने लगता है कि लास्ट टाइम मैं तुमसे पूछा क्या तुम्हें यानमो अच्छी लगती है, तो गयन उसे बता देता है कि यानमो का पता नहीं, पर मेरे दिल में यानमो के लिए फीलिंग्स डिफरेंट है और मुझे खुद भी समझ में नहीं आ रहा। इस बात पर तो वो बिल्कुल चुप हो जाता है। और हमें मिस्टर जाओ दिखाया जाता है जिसके पास वेवे आया हुआ था। वेवे से पूछा होता है कि तुमने सोये और गोयान का क्या किया, तो वह कहने लगता है कि गोयान और सोये में आपस में खुद ही लड़ाई हो जाएगी और मैं सोच रहा हूँ कि यानमो को किडनैप कर लूँ। और इधर गोयान दिखाया जाता है जिसको बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही होती, उसको समझ भी नहीं आ रहा होता कि वो यानमो के बारे में क्या करे, उसको क्या अपना लव कन्फेस कर दे, पर इतना मुश्किल क्यों है लव कन्फेस करना। फिर जाकर अपने टर्टल से भी पूछने लगता है कि मुझे क्या करना चाहिए, उसे अपना लव कन्फेस करना चाहिए नहीं। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना।